Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम लोग अपने Class 12th का bihar board के लिए बेसिकली एमसीक्यू लेकर के आए हैं। बहुत सारा एमसीक्यू, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आपका है और financial management it mean chapter number 9 का आपका यहाँ पे आज मैं आपको एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा, क्योंकि क्वेश्चन तो आएगा यहीं से, है ना, क्वेश्चन आएगा यहीं से। इसीलिए चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम के क्या होगा एक्सप्लेनेशन के साथ बहुत अच्छे तरीके से आपको मैं 20 एमसीक्यू से ज्यादा इस चैप्टर का सिर्फ आज करवाने वाला हूं। चलो देखो, ये पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, primary aim of financial management. सबसे पहले बोलता है कि प्राइमरी एम क्या है, किस चीज का, financial management का। यानी कि financial management अगर कोई इंसान कर रहा है तो उसका एम क्या होगा सर? तो एम देखो, पढ़ो एक एक करके। To maximise share holders wealth, क्या शेयर होल्डर के वेल्थ को बढ़ाने के लिए, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन के लिए, maximisation of market value of equity, ये सारे चीज करने के लिए हम लोग करते हैं सर financial management. ऐसा थोड़ी किसी एक चीज के लिए नहीं सर, ये सारे चीज के लिए। इसीलिए बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस। कोई दिक्कत? पहला ही क्वेश्चन में क्या दिक्कत सर? नहीं। The cheapest source of finance is, देखो अब यहां पे बोलता है कि सस्ता क्या पड़ेगा सर, तो सस्ता आपका डिबेंचर, इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, इक्विटी शेयर में डिविडेंड तो देना ही पड़ेगा, प्रीफरेंस शेयर में डिविडेंड तो देना ही पड़ेगा, हाँ ठीक है, प्री डिटरमाइंड है डिविडेंड, डिविडेंड सर्टेन डिविडेंड है, लेकिन देना तो पड़ेगा। रिटेन अर्निंग आपका खुद का यहां पे बहुत समझ लीजिए कि आपके लिए कुशन की तरह काम करता है, आ रहा बात समझ में। तो यहां पे बोला गया रिटेन अर्निंग यानी कि कंपनी का ही बचाया हुआ पैसा, undistributed profit, retain earning, accumulated profit भी जिसको बोला जाता है, वो सबसे चीपेस्ट पड़ेगा इन सारे दिए गए ऑप्शन में से। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा answer number D, retain earning. Question number 3, question number 3 बोलता है a fixed assets should be financial through, किसके द्वारा फिक्स्ड असेट? तो फिक्स्ड असेट्स का मतलब long term benefit, fixed asset का मतलब तो आपका लैंड, आपका मशीनरी, आ रहा बात में, तो ये सब आपका क्या है, फिक्स्ड असेट्स है। तो यहां पे फर्नीचर, तो यहां पे आपको बोल रहा है कि क्या, कैसे वो फाइनेंस किया जाता है, क्या लॉन्ग टर्म लायबिलिटी से, शॉर्ट टर्म लायबिलिटी से, a mix of long term and short term से, और नन ऑफ दिस। तो यहां पे आपका मेरे हिसाब से according to me and you also answer क्या हो जाएगा, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी सर। क्या आंसर हो जाएगा आपका, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप लोन लेते हो तभी आप फिक्स्ड असेट्स बना सकते हो। कोई दिक्कत सर? नहीं। Next question, current assets of business firm should be finance through. अब बताइए करेंट असेट्स जो होगा बिजनेस का वो किसके द्वारा फाइनेंस किया जाता है, ओनली करेंट लायबिलिटी के द्वारा, ओनली लॉन्ग टर्म लायबिलिटी के द्वारा, या partially from both long term and short term. तो देखो आप जो करेंट असेट्स बनाते हो है ना, उसमें आप लॉन्ग टर्म लोन भी ले सकते हो और शॉर्ट टर्म लोन भी ले सकते हो। तो आपके लिए यहां पे ऑप्शन हो जाएगा नंबर सी कि यहां पे बेटा partially from both long and short term liability. Clear होगा सबको। Next, Not included in long term finance, कौन सा इसमें से चीज लॉन्ग टर्म फाइनेंस में इंक्लूड नहीं है? इक्विटी शेयर बिल्कुल है सर, डिविडेंड ये थोड़ा सा उटपटा सा लग रहा है, मेरे हिसाब से आंसर यही होना चाहिए, लेकिन चलो तीसरा भी पढ़ते हैं। प्रीफरेंस शेयर ये भी लॉन्ग टर्म फाइनेंस है, लॉन्ग टर्म लोन तो ये तो नाम से ही क्लियर है। तो यहां पे बोला गया कि ऑप्शन नंबर बी डिविडेंड, इसका कोई यहां पे मीनिंग मतलब नहीं निकलता है, इसीलिए बोला गया लॉन्ग टर्म फाइनेंस में ये इंक्लूड नहीं होगा। कोई दिक्कत नहीं sir. Why is working capital necessary? Working capital जरूरी क्यों है? लैंड बाय करने के लिए, यानी जमीन खरीदने के लिए, बिल्डिंग खरीदने के लिए, पेमेंट करने के लिए रूटीन एक्सपेंसेस को, और मशीन परचेस करने के लिए। तो बताओ सर, तो यहां पे सबसे पहले जानेंगे वर्किंग कैपिटल का मतलब। वर्किंग कैपिटल का मतलब यहां पे बोला जा रहा है कि वर्किंग कैपिटल आपका डे टू डे एक्सपेंसेस को फुलफिल करने के लिए एक ऐसा कैपिटल चाहिए जो वर्किंग कैपिटल होता है, है ना, शॉर्ट टर्म। तो यहां पे बोला गया कि वर्किंग कैपिटल नाम से क्लियर है कि वर्क करने के लिए जो कैपिटल, जो day to day expenses, day to day activities करने के लिए, जो परफॉर्म करने के लिए जो आपको चाहिए होता है, उसी को बोलते हैं हम लोग क्या सर? Working capital. तो मेरा हिसाब से आंसर हो जाएगा बेटा C, to make payment of routine expenses. कोई दिक्कत नहीं सर, बढ़ते रहो आगे। The process of financial planning is, क्या है sir process? Determination of financial objective को बनाना, डिटरमाइंड करना फाइनेंशियल पॉलिसी को, डिटरमाइंड करना फाइनेंशियल प्रोसीजर को, ऑल ऑफ दीज, ये सब कुछ करना सर। अरे बात समझ में, ये सब कुछ करना फाइनेंशियल प्लानिंग के प्रोसेस में इंक्लूड होता है। Next, financial leverage is called favourable. बोला गया है कि बिजनेस के में फाइनेंशियल लीवरेज यहां पे फेवरेबल होगा कब? इफ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी कि जो बेटा तुम्हारा आरओआई है वो लोअर देन है किससे? कॉस्ट ऑफ डेट से। Return on investment is higher than cost of debt. Debt is easily available if the degree is exercising financial leverage is low. अब देखो यहां पे बोल क्या रहा है, सिंपल सा चीज बोल रहा है कि मान के चलो अगर तुम सौ रुपया कमा रहे हो, क्लियर है, मान के चलो एक हजार रुपया लगा करके तुम सौ रुपया कमा रहे हो, तो कितना परसेंट तुम्हारा आरओआई है? आरओआई बेटा तुम्हारा दस परसेंट है। क्यों? क्योंकि तुम एक हजार रुपया लगा करके एक सौ रुपया कमा रहे हो। छोटा अमाउंट लेकर चलते हैं, समझने में आसानी होगी, राइट। एक हजार लगा कितना कमा रहे हो? सौ रुपया, तो तुम्हारा आरओआई कितना है? और ये एक हजार रुपया तुमने लिया बैंक से, ये एक हजार रुपया तुमने लिया बैंक से, बैंक वाले ने तुम्हें दिया पांच परसेंट पे। कोई दिक्कत सर? नहीं सर, पांच, तो एक हजार का पांच परसेंट पचास रुपया हो गया। तो तुम सौ रुपया कमा रहे हो और पचास रुपया बैंक में दे दे रहे हो, तब तो चलो ठीक है, तब मिला जुला करके ठीक है। तो यहाँ वही चीज बोला गया, फाइनेंशियल लीवरेज कब फेवरेबल होगा, जब तुम्हारा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट यानी कि एक हजार लगा के एक सौ कमा रहे हो ना, वो हायर हो किससे, कॉस्ट ऑफ डेट से, यानी कि उधार का कॉस्ट क्या है पचास रुपया और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है सौ रुपया, तो तुम्हारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी। कोई दिक्कत? हमेशा आरओआई क्या होता है बड़ा होता है, किससे, डेट से। कोई दिक्कत सर? नहीं सर। चलो बढ़ते हैं आगे। Other things remaining the same as increase in the tax rate of corporate profit. देखो यहां पे बोलता है कि तुम्हारे पास अगर कॉर्पोरेट का टैक्स रेट बढ़ा तो उसका प्रॉफिट में क्या इंक्रीज होगा। देखो यहां पे बोलता है make debt relatively cheaper, make debt relatively less cheaper, have no impact on the cost of debt और नन ऑफ दिस। तो देखो यहां पे जब तुम्हारा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर जब तुम तैयार करते हो, राइट, तो अगर तुम्हारा आरओआई ज्यादा है किससे, कॉस्ट ऑफ डेट से, है ना, तो तुमको क्या हो रहा है कि तुम जब इंटरेस्ट पे करते हो ना तो वो तुम्हारा पीएनएल अकाउंट में जाकर के तुम्हारे प्रॉफिट को घटा देता है, जिससे टैक्स तुमको क्या होता है बेटा कम लगता है, क्योंकि तुमने इंटरेस्ट दे दिया ना। तो तुम्हारे लिए कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो जो डेट होगा वो रिलेटिवली चीपर होगा। कोई दिक्कत सर? नहीं। चलो बढ़ते हैं आगे। Companies with higher growth paternal are likely to, यहां पे बोलता है वैसा कंपनी जो कम प्रॉफिट कमाते आ रहा है, है ना, एंचेस्टर प्रॉफिटेबल कंपनी है वो, वो क्या होगा? तो यहां पे ऑप्शन तुम्हारा ए पे लोअर डिविडेंड, क्या वो लोअर डिविडेंड पे करेगा, क्या वो हायर डिविडेंड पे करेगा, क्या dividend are not affected by the growth consideration और नॉन ऑफ दिस। तो यहां पे बोलता है कि वैसा कंपनी जो कंपनी तुम्हारा एंचेस्टर प्रॉफिटेबल है, है ना, वर्षों से प्रॉफिटेबल कंपनी, तो उसका यार वो क्या करेगा ना कि मेरे हिसाब से जो लो डिविडेंड देगा, क्यों सर? ताकि उस पैसे को वो और इन्वेस्ट कहीं से करके प्रॉफिट कमाना और चाहेगा, अपना बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहेगा, ना कि डिविडेंड दे करके उस पैसे को खत्म करना चाहेगा। तो वो क्या करेगा, लोअर डिविडेंड देगा। Next, the sources of fixed capital is not, क्या है सर? नहीं, issue of debenture fixed capital, issue of share fixed capital, creditor, यार क्रेडिटर ही बोला जाता है इसको डिवेंचर होल्डर को, राइट। तो मेरे हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा, नॉट यहां है ना, तो आंसर बेटा सी ही हो जाएगा, क्रेडिटर। तो यानी कि लास्ट क्या है, loan from industrial and financial corporation of India. यहां पे बोला गया फिक्स्ड कैपिटल तुमको कहां से नहीं मिलता है, तो क्रेडिटर ऐसा कुछ उटपटा सा तुम्हारा ये है एमसीक्यू है। तो यहां पे यहां बोला गया कि issue of debenture long term यानी fixed assets, issue of share fixed capital, loan from industrial, तो ये भी फिक्स्ड, तो ऑप्शन तुम्हारा क्या नहीं है, सी क्रेडिटर। नेक्स्ट क्या हमारा, Modern approach of financial management is, क्या है सर हमारा modern approach? Procurement of fund, fund को लाना, यूटिलाइजेशन ऑफ फंड, फंड को यूज करना, both A and B. Yes sir, option number C, यानी कि प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड भी होगा और यूटिलाइजेशन ऑफ फंड भी होगा। कोई दिक्कत सर? नहीं। नेक्स्ट क्या है हमारा? Main functions of financial management are, क्या करना सर? फाइनेंशियल प्लानिंग करना, बिल्कुल। प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड अभी जस्ट आपने बताया sir, allocation of net profit, dividend decision, ये तीनों काम करना, इसीलिए आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दीज। कोई दिक्कत सर? नहीं। क्वेश्चन यहीं से आएगा, याद रखना बेटा, क्वेश्चन यहीं से आएगा, इसीलिए अच्छे से पढ़ो। Financial manager take decision as to, कौन कौन सा डिसीजन लेता है फाइनेंशियल मैनेजर? फाइनेंसिंग डिसीजन, पैसा कहां से आएगा, बिल्कुल लेता है सर। इन्वेस्टमेंट डिसीजन, कहां इन्वेस्ट किया जाए, कितना वर्किंग कैपिटल पे, कितना फिक्स्ड कैपिटल पे, बिल्कुल लेता है सर। और डिविडेंड डिसीजन पे भी कि कितना बांट दिया जाए, कितना रिटेन अर्निंग रखा जाए, तो ये तीनों डिसीजन लेता है, इसीलिए answer number D, all of this is the right answer. Financial management is, क्या है सर financial management बताना? आर्ट है, साइंस है, आर्ट और साइंस दोनों है। तो सर ये साइंस भी है और आर्ट भी है। क्यों है सर? क्योंकि हम लोग एक सिस्टमाइज चीजों को पढ़ते हैं, एक सिस्टमेटिक नॉलेज हम लोग लेते हैं, that is a part of science, and अपना हम लोग खुद का क्रिएटिविटी को लगा करके काम को परफॉर्म करते हैं। That's why financial management is art and science both. कोई दिक्कत नहीं sir. Next, characteristics of sound financial planning are, भाई साहब फाइनेंशियल प्लानिंग कैसे, क्या सिंप्लिसिटी होना चाहिए? बिल्कुल सर। क्या लिक्विडिटी होना चाहिए? आसानी से आपका जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो लिक्विडिटी में बदल जाना चाहिए, बिल्कुल सर। इकोनॉमी किफायती भी होना चाहिए सर, जो मेरा सस्ता होगा हम उसी को लेंगे, डेट सस्ता डेट, इक्विटी सस्ता इक्विटी, है ना। फ्लेक्सिबिलिटी भी यहां पे चाहिए, बहुत सारा चीज चाहिए, तो यहां पे ये सब हो जाएगा सर, ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, कोई दिक्कत सर नहीं। Determinant of working capital is, बोला गया वर्किंग कैपिटल को डिटरमाइंड करने के समय क्या देखा जाता है? साइज ऑफ एंटरप्राइज बड़ा है ज्यादा वर्किंग कैपिटल, छोटा है छोटा वर्किंग कैपिटल यानी कम working capital. Period of manufacturing process, एक महीना तक लग रहा है किसी भी जैकेट को बनाने में या स्वेटर को बनाने में, तो उतना दिन का तुमको पैसा हाथ में चाहिए ना, वो भी देखना पड़ेगा। अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल भी देखना पड़ेगा, अगर मानो स्कार्सिटी चल रहा है, है ना, तुम्हारा रॉ मटेरियल का, तो उस सिचुएशन में क्या करना पड़ेगा, आपको बल्क में मंगवा करके रखना पड़ेगा रॉ मटेरियल। तो ये तीनों चीज होगा, इसीलिए बोला गया है ऑल ऑफ द एबव। कोई दिक्कत सर? नहीं sir. Next, Fixed capital is required. Fixed capital क्या रिक्वायर्ड करता है sir? For payment of routine expenses, ना ना ना, ये तो वर्किंग कैपिटल है। फॉर परचेज ऑफ लैंड, हाँ सर ये है, लेकिन बाकी भी दोनों पढ़ लेना है। फॉर परचेज ऑफ स्टॉक नहीं, working capital. For payment of creditor working capital, यानी कि ये किस लिए फिक्स्ड कैपिटल चाहिए सर? फॉर परचेज लैंड, कोई दिक्कत नहीं sir. Next, which of the following is not included in current assets? तो कैश आपका करंट एसेट्स है सर, स्टॉक आपका करंट एसेट्स है सर, डेटर आपका करंट एसेट्स है सर, ये आपका फिक्स्ड एसेट्स है बेटा फर्नीचर। तो यहां पे ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि पूछ रहा है कौन इंक्लूड नहीं है करंट एसेट्स में, तो फर्नीचर आपका फिक्स्ड एसेट्स का एसेट्स है नेचर का, इसीलिए बोला गया ये तो आपका क्या हो जाएगा? Option number D. नेक्स्ट क्या है? Why capital structure decision is important? क्या ये इफेक्ट करता है कॉस्ट ऑफ कैपिटल को? बिल्कुल करता है सर। अगर हम लोग डिसीजन नहीं लेंगे, financing decision, capital structure decision, तो कैसे पता चलेगा यार कि बैंक से लोन लिया जाए या इक्विटी शेयर इशू किया जाए? आ रहा बात समझ में? और effect market price of share, बिल्कुल फाइनेंशियल प्लानिंग करना ही पड़ेगा, कैपिटल स्ट्रक्चर डिसीजन लेना ही पड़ेगा। तो ये ऑप्शन हो जाएगा बेटा both A and B. Clear होगा सब। Next, Sensex is dependent on, कितने कंपनियां पे सेंसेक्स बेटा डिपेंडेंट होती है? तो बताओ 30, 50, 75, 100, कितने कंपनियां पे? तो बेटा ये हो जाएगा तुम्हारा 30, क्योंकि सेंसेक्स जो है वो BSE limited, Bombay stock exchange limited को रिप्रेजेंट करती है और टॉप 30 कंपनियां। यही यहां पे अगर निफ्टी होता तो ये 50 हो जाता, लेकिन अभी निफ्टी नहीं है, अभी सेंसेक्स है, इसीलिए क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन 30। कोई दिक्कत सर? नहीं। Which of the following is a determinant of capital structure? बताओ। कैश फ्लो स्टेटमेंट देखना पड़ेगा सर। यहां पे क्वेश्चन का मतलब है कि जब तुम अपना कैपिटल स्ट्रक्चर बनाते हो, कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब कि मेरा कंपनी 5 लाख का है तो 3 लाख लोन लिया जाए, 2 लाख इक्विटी दिया जाए, या 1 लाख लोन लिया जाए 4 लाख इक्विटी, या 4 लाख लोन लिया जाए 1 लाख इक्विटी। आ रहा है इक्विटी वाला मालिक का पैसा। तो बेटा बोला गया कैपिटल स्ट्रक्चर बनाने के दौरान क्या क्या चीजों को दिमाग में रखा जाता है? कैश फ्लो स्टेटमेंट को बिल्कुल सर रखा जाता है। अगर कैश फ्लो आपके कंपनी में हो रहा है तभी आप डेट लोगे, क्योंकि इंटरेस्ट आपका फिक्स लायबिलिटी कहलाता है, बैंक को आपको हमेशा पेमेंट करते रहना है, है ना। तो आपके पास लिक्विडिटी का होना यानी अवेलेबिलिटी ऑफ कैश का होना बहुत जरूरी होता है। तो ये आंसर सही है। उसके बाद नीचे भी पढ़ेंगे इंटरेस्ट कवरेज रेशियो आईसीआर, ये भी देखना जरूरी है कि हम लोग भाई कितना टाइम्स दे रहे हैं इंटरेस्ट। आ रहा बात समझ में? यानी कि मान के चलो अगर हम लोग पंद्रह बीस लाख रुपया कमा रहे हैं और दस लाख रुपया दे दे रहे हैं तुम्हारा ये क्या बोलते हैं उसको, इंटरेस्ट, तो कितना टाइम से कटा ये? टू टाइम से तो नहीं सर, कम से कम थ्री से फोर टाइम से कटना चाहिए। यानी कि तुम ऐसे समझो कि दो हजार रुपये डेली का कमा रहे हो, एक हजार रुपया कर्जा दे दे रहे हो और एक ही हजार रुपया यानी कि कर्जा का ब्याज दे दे रहे हो, एक ही हजार रुपया बच रहा तुमको। That is not profitable, that is not profitable, acceptable. तो यहां पे बोला गया है कि तुमको यह भी देखना पड़ेगा इंटरेस्ट का, डेट सर्विस कवरेज रेशियो, यहां इसको भी देखना पड़ेगा। ये पूरा का पूरा उधारों को देखता है कि कैपिटल के साथ इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के साथ कैपिटल भी जा रहा है कि नहीं जा रहा है जो तुम्हारा क्रेडिटर है उसको, तो ये तीनों देखना पड़ेगा। इसीलिए आपका ऑप्शन जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा sir, all of the above, कोई दिक्कत नहीं sir. Next, financing decision is related to, किस चीज से रिलेटेड है सर फाइनेंसिंग डिसीजन बताना? कैपिटल स्ट्रक्चर से, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर से, कैपिटलाइजेशन से और फाइनेंशियल प्लानिंग से। तो बेटा फाइनेंसिंग डिसीजन में हम लोग ये देखते हैं कि पैसा कहां से लाया जाए, डेट उधार लिया जाए या इक्विटी शेयर इशू किया जाए। तो ये दोनों हम लोग क्यों कर रहे हैं? अपने कैपिटल स्ट्रक्चर को बनाने के लिए ना। तो कैपिटल स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। लास्ट क्वेश्चन, चलो ये क्वेश्चन हम आपके लिए छोड़ देते हैं, ठीक है। The sources of working capital is, बताओ, debtor, bank overdraft, cash sale, all of these. तो यहां पे बताओ आपका क्या हो जाएगा बेटा answer, the sources of working capital. आप लोग लाइव तो हो नहीं, तो आप लोग इसका कमेंट करके बताना कि क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। वहां पे मैं आप लोगों को देखना चाहता हूं कि आप लोग कितने लोग वहां पे कमेंट करते हो, या चलो यार बता ही देते, नहीं तो फिर तुम लोगों को लगेगा कि सर आप क्या लग रहा है कि लास्ट लास्ट में आप क्या करके चले गए, इसके लिए कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। तो सोर्सेस ऑफ वर्किंग कैपिटल, तो वर्किंग कैपिटल का मतलब पहले ये देखो शॉर्ट टर्म की लॉन्ग टर्म। तो वर्किंग कैपिटल हमारा क्या हो गया, शॉर्ट टर्म। तो आपका बेटा पैसा यहां पे जो ये हो जाएगा, डेटर भी है, बैंक ओवरड्राफ्ट शॉर्ट टर्म, हम लोग ज्यादा पैसा बैंक से निकाल लिए ना, तो ये भी शॉर्ट टर्म है। कैश सेल ये भी तुम्हारा मतलब इसी में आता है वर्किंग कैपिटल में, तो तुम आपका आंसर जो हो जाएगा वो ऑल ऑफ these यहां पे हो जाएगा। कोई दिक्कत सर नहीं। तो चलो इसी तरीके से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फाइनेंशियल मार्केट में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ो अच्छे से, और क्वेश्चन तो यहीं से आएगा जैसा कि हमारा टैगलाइन। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में एमसीक्यू में, यानी कि चैप्टर नंबर आपका क्या हो जाएगा tenth I think, financial market में। Keep studying, bye bye.